Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. आज के वीडियो का टॉपिक है awards and honours. तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम कंप्लीट Award and Honours करेंगे 2021 के। यहाँ पर सारे ही क्वेश्चन बिल्कुल सिलेक्टेड हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा मदद करेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, क्लास की शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। पहला क्वेश्चन है, who has been conferred with the DAAD award 2021 for outstanding academic performance? The answer is Shipra Dureja. तो फ्रेंड्स, शिप्रा दुरेजा को उत्कृष्ट अकादमिक प्रदर्शन के लिए इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। ये जो अवार्ड है ये दिया जाता है by the German academic exchange service के द्वारा। तो ध्यान रखेंगे कि ये अवार्ड किसके द्वारा दिया जाता है। क्वेश्चन है देखिए अगला, Which Bollywood actress has been chosen as its Person of the Year 2021 by PETA? और पेटा की फुल फॉर्म है देखिए Peoples for the Ethical Treatment of Animals India. तो इनके द्वारा पर्सन ऑफ द ईयर के लिए चुना गया है किसे? आलिया भट्ट को। The answer is option number D. Important points में देख लीजिए कि जो आलिया भट्ट हैं उनको चूज़ किया गया है, क्यों किया गया है? For supporting the animal friendly fashion industry and her passion for animals. तो इसके लिए उनको पर्सन ऑफ द ईयर के लिए चुना गया। Next question is, who has been honoured with the Global Environment and Climate Action Citizen Award 2021? तो ये अवार्ड किसे मिला है? The answer is Viral Sudhir Bhai Desai को ये अवार्ड दिया गया है। कौन सा? Global Environment and Climate Action Citizen Award. Next question देखिए, who has got the Journalist of the Year Award 2020? तो 2020 के लिए जर्नलिस्ट ऑफ द ईयर के लिए चुना गया है दानिश सिद्दीकी को। Option number A is the right answer. Important point में देख लीजिए, जो फोटो जर्नलिस्ट हैं दानिश सिद्दीकी, इनको 2020 के लिए चुना गया, वो भी मरणोपरांत, ये भी ध्यान रखिएगा, पोस्टमसली चुना गया है by the Mumbai Press Club, Club Siddiqui died in Afghanistan. देखिए अफगानिस्तान में जो है वो इनकी मृत्यु हुई थी और इनको मरणोपरांत 2020 के लिए journalist of the year award के लिए चुना गया। अगला क्वेश्चन है देखिए, which famous actor has been honoured with the Sushila Devi award 2021? The answer is Anukriti Upadhyay. तो फ्रेंड्स, अनुकृति उपाध्याय को सुशीला देवी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। Next question, which Airport has received the National Energy Conservation Award 2021? Answer is Hyderabad International Airport Limited. तो फ्रेंड्स इन्हें चुना गया है राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार 2021 के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, Who has been honored with the UN Women's Award 2021 for leadership commitment to significant contribution to gender equality? तो जेंडर इक्वालिटी में महत्वपूर्ण योगदान के लिए दिव्या हेगड़े को संयुक्त राष्ट्र महिला पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया। अगला क्वेश्चन है friends, question number 8, who has been honoured with the Mother Teresa Memorial Award 2021? The answer is all of these. तो देखिए विद्युत मोहन, डॉक्टर अनिल प्रकाश जोशी और डॉक्टर रिद्धिमा पांडे, इन तीनों को मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड के लिए चुना गया है या फिर कह लीजिए सम्मानित किया गया। जो डॉक्टर अनिल प्रकाश जोशी हैं इनको सोशल जस्टिस के लिए मदर टेरेसा पुरस्कार दिया गया। अगला क्वेश्चन है, which institution has been honoured with the Times Higher Education Asia Award 2021? तो कौन सा इंस्टीट्यूट है जिसे ये सम्मान दिया गया है? Answer is OP Jindal Global University. अगला क्वेश्चन देखिए, which company has been awarded the Golden Peacock Environment Management Award? The answer is SAIL, Steel Authority of India. तो friends Steel Authority of India को Golden Peacock Environment Management Award से सम्मानित किया गया। Next question is, who has been honoured with the SJFI medal by the Sport Journalist Federation of India? The answer is Sunil Gavaskar. तो फ्रेंड्स सुनील गावस्कर को SJFI medal से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, who has been honoured with the Global Entrepreneur of the Year Award? तो ये अवार्ड किसे मिला है? कुमार मंगलम बिरला। तो ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स, कुमार मंगलम बिरला जो कि भारत के उद्योगपति हैं, उन्हें Entrepreneur of the Year Award 2021 से सम्मानित किया गया। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में देखिए, he is the first Indian industrialist जिन्होंने इस अवार्ड को रिसीव किया है along with Satya Nadella, Elon Musk and Jeff Bezos. तो ये पहले इंडियन इंडस्ट्रियलिस्ट हैं जिनको ये अवार्ड दिया गया है, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाएगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who Has been named athlete of the year 2021 by the Time magazine. तो ये चुना गया है सिमोन बाइल्स को। तो ये अमेरिका की फेमस जिम्नास्टिक हैं सिमोन बाइल्स, इनको एथलीट ऑफ द ईयर 2021 के लिए चुना गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which Formula One racer has been honoured with the title of knighthood? The answer is Lewis Hamilton. तो फ्रेंड्स, लुइस हैमिल्टन को नाइटहुड की उपाधि से सम्मानित किया गया है। बात करते हैं लुइस हैमिल्टन की, तो देखिए इनके, इनके पास 103 जो है रिकॉर्ड्स रहे हैं और ये मर्सिडीज़ के रेसर हैं, इनकी कंट्री है ब्रिटेन। ये ध्यान रखिएगा, ये भी पूछ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 15 है, which state has been honoured with the energy national energy conservation award? The answer is Rajasthan. तो फ्रेंड्स, राजस्थान राज्य को नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन अवार्ड से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूटान का जो हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है नगदक पेलजी खोरलो, इससे किसे सम्मानित किया गया है? The answer is Narendra Modi ji. तो नरेंद्र मोदी जी को भूटान के हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड से सम्मानित किया गया। इसके बाद है question, who has been honoured with the doctor Ida S Scudder humanitarian oration award? ये जो अवार्ड है ये किसे दिया गया है? The answer is Azim Premji को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ये जो अवार्ड देखिए समाज में, सोसाइटी में योगदान के लिए दिया जाता है, तो ये ध्यान रखिएगा। Next question, who has been chosen as Times person of the year by Times magazine? अभी हमने पहले किसकी बात करी थी? एथलीट ऑफ द ईयर की बात करी थी, जो कि सिमोन बाइल्स को चुना गया। अब बात आती है Times person of the year, तो इस बार चुना गया है एलन मस्क को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which Indian has been honoured with the twenty first century icon award? The answer is Amit Goenka. तो फ्रेंड्स, अमित गोयनका को ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी आइकन पुरस्कार से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been awarded the Ramanujan prize for young mathematician? तो ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। The answer is Neena Gupta, जिनको मिला है युवा गणितज्ञों के लिए रामानुजन पुरस्कार। तो ये मैथ्स के फील्ड में सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार कहा जाता है और नीना गुप्ता इस अवार्ड को जीतने वाली फोर्थ इंडियन है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। अगला question, who has been honoured with the prestigious royal gold medal 2022? The answer is Balkrishna Doshi. Friends, Balkrishna Doshi को प्रतिष्ठित रॉयल गोल्ड मेडल 2022 से सम्मानित किया गया है। ये जो अवार्ड है ये प्रेजेंट किया जाता है by the Royal Institute of British Architect के द्वारा और ये दिया गया है देखिए फॉर द ईयर 2021 की अगर हम बात करते हैं तो डेविड डेविड एडजे ओ बी ई को ये अवार्ड 2021 के लिए दिया गया था और 2022 में मिला है ये बालकृष्ण दोषी जी को। इसके बाद क्वेश्चन है who has won the young geospatial scientist award 2021? The answer is Rupesh Goyal को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है how many medals has India won in the fourth Asia youth para games? तो इंडिया ने इसमें टोटल कितने मेडल्स जीते हैं? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे इंडिया के द्वारा टोटल 41 मेडल्स जीते गए। उन 41 मेडल्स में से बात करते हैं तो 12 हैं गोल्ड, 15 हैं सिल्वर मेडल और 14 है ब्रॉन्ज मेडल। इंडिया जो मेडल टैली आती है उसकी रैंकिंग में इंडिया जो है वो फिफ्थ प्लेस पर था। इस मेडल टैली में टॉप किसने किया था? तो ईरान देश ने इसमें टॉप किया, जिनके पास सबसे ज़्यादा मेडल्स थे 122 मेडल्स, जिसमें 44 गोल्ड हैं, 53 सिल्वर और 25 हैं ब्रॉन्ज मेडल। ये कौन सा एडिशन था? तो फ्रेंड्स ये एशिया यूथ पैरा गेम्स का फोर्थ एडिशन था जो कि बहरीन की कैपिटल मनामा में कंडक्ट कराया गया था। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप लोग ज़रूर ध्यान रखें। इसके बाद क्वेश्चन है फिफ्टी सेवेंथ ज्ञानपीठ अवार्ड ये किसे दिया गया है? तो ये मिला है दामोदर औजे को, दामोदर माउजे को, सॉरी एम बी आएगा यहाँ पे। तो इन्हें फिफ्टी सेवेंथ नंबर का ज्ञानपीठ अवार्ड दिया गया। वहीं बात करें अगर फिफ्टी सिक्स ज्ञानपीठ पुरस्कार की, क्योंकि इनकी दोनों की घोषणा देखिए साथ ही में की गई है और ये जो मिला है वो किसे मिला है? तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको स्पेलिंग सही करनी है बस, नीलमणि फूकन को ये अवार्ड दिया गया है। तो नीलमणि फूकन को 56 नंबर का जो ज्ञानपीठ अवार्ड है वो दिया है और 57 नंबर का याद होगा दामोदर माउसे। तो ये दोनों आपको साथ ही में ध्यान रखनी है। क्वेश्चन है अगला देखिए, which country's team has won the title of Davis Cup 2021? The answer is Russia. तो देखिए फ्रेंड्स, रशिया ने लंबे समय के अंतराल के बाद डेविस कप का टाइटल जीता है। इससे पहले 2006 में रशिया के द्वारा टाइटल जीता गया था। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे बात करते हैं इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन की, तो इसकी एस्टेब्लिशमेंट हुई 1913 में, हेडक्वार्टर है इसका लंदन यूके में और डेविड हैग्रोटी इसके प्रेसिडेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which country team has won the title of junior men's hockey world cup 2021? Answer हो जाएगा फ्रेंड्स यहाँ पर अर्जेंटीना। तो इसका जो खिताब है वो किसने जीता है? अर्जेंटीना ने। और इसमें अर्जेंटीना ने डिफीट किसे किया है? तो अर्जेंटीना ने जर्मनी को इस चैंपियनशिप में डिफीट किया। इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, इसका जो वेन्यू हुआ था वो कलिंग स्टेडियम उड़ीसा में हुआ था और ये इस पर विनर रहा अर्जेंटीना और रनर अप रही Germany team. Next question is who has become the first Indian to win the title of Miss Trans Global Universe 2021? Answer is Shruti Sitara.
श्रुति सितारा देखिए बात करते हैं कि इन्हें कौन से स्टेट से हैं ये भी पूछ सकते हैं, तो ये केरल राज्य से हैं जिन्होंने 2021 का मिस ट्रांस ग्लोबल यूनिवर्स का टाइटल जीता। इसके बाद है next question, which medal has Kashish Lakra won in club throw at the Asia Youth Paralympic Games. तो इसमें कशिश लाकड़ा ने कौन सा मेडल जीता है? The answer is gold. तो कशिश लाकड़ा के द्वारा इसमें गोल्ड मेडल जीता गया और ये जो एशिया यूथ पैरालंपिक गेम्स था ना, इसका फोर्थ एडिशन कराया गया था। Next question, who has won seventh Doctor M S Swaminathan award for the period 2017 to 19? The answer is V Praveen Rao. तो फ्रेंड्स वी प्रवीण राव ने 2017-19 की अवधि के लिए सातवां डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार जीता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में देख लीजिए, ये जो अवार्ड दिया गया है वो इनके आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन के लिए दिया गया है to the agriculture research and development and life time achievement for overall food security and sustainability of agriculture. तो इसके लिए उनको ये जो फी अवार्ड है वो दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has been awarded the Assam state's highest civilian award, जिसको कहा गया है असम वैभव अवार्ड। तो असम वैभव अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो देखिए जो करेक्ट आंसर हो जाएगा Ratan Tata is the right answer. Next question देखिए, which states pavilion has won the gold medal in the fourth India International Trade Fair? The answer is Bihar. तो बिहार राज्य ने जो है वो चालीसवें नंबर का जो इंडियन इंटरनेशनल ट्रेड फेयर था उस राज्य उसमें गोल्ड मेडल हासिल किया। इसके बाद है which state police has been honoured with the President's Colour Award 2021? The answer is Himachal Pradesh. तो फ्रेंड्स हिमाचल प्रदेश को ये प्रेसिडेंट के द्वारा ये जो अवार्ड है वो दिया गया है। हिमाचल प्रदेश को हिमाचल प्रदेश आठवां स्टेट है कंट्री में जिसकी पुलिस को ये जो ऑनर है वो रिसीव हुआ है। इसके बाद है question number 34, who has been honoured with the women of the year award by the World Athletics? The answer is Anju Bobby George. Next question देखिए friends, who has been honoured with the Rajyotsava award 2021? और ये जो अवार्ड है देखिए ये कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर बसवराज बोम्मई जी के द्वारा दिया गया है और ये दिया है रोहन बोपन्ना को जो कि इंडियन टेनिस स्टार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has been on awarded the Silver Peacock Award for best actor at the International Film Festival of India? तो इसमें सिल्वर पीकॉक अवार्ड से सम्मानित किया गया है जितेंद्र जोशी को। तो ध्यान रखेंगे जितेंद्र जोशी को बेस्ट एक्टर के लिए सिल्वर पीकॉक अवार्ड दिया गया।
इसके बाद है which male footballer player has created history by winning the Ballon d'Or title for the seven time. तो सातवीं बार उन्होंने टाइटल जीता है और एक इतिहास रचा है। तो ये टाइटल किसने जीता है? तो आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स लियोनल मेसी ने टाइटल जीता है। तो ध्यान रखेंगे इन्होंने सातवीं बार ये टाइटल जीतकर इतिहास रचा है। तो यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ी रिपीट हो गया है। बात करते हैं देखिए लियोनल मेसी की, तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये अर्जेंटीना से, किस देश से हैं? अर्जेंटीना से। सातवीं बार इन्होंने टाइटल जीता है, जबकि रोनाल्डो के पास जो ये टाइटल है वो पांचवी बार है। मेसी ने टाइटल जीता है देखिए 2009 में सबसे पहली बार जीता था, उसके बाद 10, 11, 12, 2015, 2019 और अब 2021 का टाइटल भी किसके पास है? लियोनल मेसी के पास है। अगला क्वेश्चन देखिए, Who has been honored with Dada Saheb Phalke Award 2021? Correct answer हो जाएगा फ्रेंड्स रजनीकांत को दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया है और sixty seven national film academy ceremony के दौरान इन्हें ये अवार्ड दिया गया। अगला क्वेश्चन है, कौन सी टीम है जिसने ICC men's T twenty world cup 2021 का टाइटल जीता है? The answer is Australia. तो ऑस्ट्रेलिया ने ये टाइटल जीता है। बात करते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट की, तो ऑस्ट्रेलिया ने न्यूजीलैंड को डिफीट करके टी ट्वेंटी वर्ल्ड चैम्पियनशिप का टाइटल पहली बार जीता है। जो वेन्यू ये कहाँ पे हुए थे वर्ल्ड कप? यूएई और ओमान में। एडिशन की बात करते हैं तो ये इसका सातवां एडिशन था। फाइनल मैच खेला गया था दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which automobile company has been honoured with India Green Energy Award? The answer is TVS Motors. तो टीवीएस मोटर को ये अवार्ड दिया गया। इंपॉर्टेंट पॉइंट में देखिए, ये जो अवार्ड है ये प्रेजेंट किया जाता है by the Union Minister for Road Transport and Highway, जो कि है नितिन गडकरी जी के पास। इसके बाद है according to the report of Swachh Survekshan, कौन सी सिटी है जिसको क्लीनेस्ट सिटी का जो टाइटल है वो दिया है गया है? लगातार पांचवी बार इस शहर ने टाइटल जीता है और शहर का नाम क्या है? इंदौर। तो इंदौर सबसे स्वच्छ शहर घोषित किया गया है। और टॉप थ्री स्टेट्स की बात करते हैं, सिटी की बात करते हैं तो वो है इंदौर, सेकंड पे जो है वो है सूरत और तीसरे पे जो इस पे रहा है शहर वो है विजयवाड़ा शहर। इंडिया का क्लीनेस्ट जो स्टेट, सबसे स्वच्छ राज्य का जो टाइटल दिया है वो छत्तीसगढ़ को मिला है। क्लीन गंगा सिटी में टाइटल जो है वो वाराणसी ने जीता है। और ये सब इशू किसने किया है? Ministry of Housing and Urban Affairs के द्वारा इसको इशू किया गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many players जिनको सम्मानित किया गया है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड से? तो 2021 में टोटल 12 लोगों को ये जो अवार्ड है वो दिया गया है। तो यहाँ पे आप सबके नाम देख सकते हैं, नीरज चोपड़ा, रवि कुमार दहिया, यहाँ इनके स्पोर्ट्स भी हैं और इनके स्टेट भी हैं। लवलीना बोरगोहेन, पी आर श्रीजेश, अवनी लेखारा, इसके बाद देखिए सुमित अंतिल, प्रमोद भगत, कृष्णा नागर, मनीष नरवाल, मिथाली राज, सुनील छेत्री, मनप्रीत सिंह। तो 12 लोगों को सम्मानित किया गया है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार से। इसके बाद है कौन सी टीम ने आईपीएल 2021 का टाइटल जीता? The answer is Chennai Super King. अच्छा, चेन्नई सुपर किंग ने फ्रेंड्स डिफीट किसे किया है? तो कोलकाता नाइट राइडर्स को 27 रनों से हराकर आईपीएल 2021 का टाइटल सीएसके ने जीता और सीएसके के कैप्टन कौन है? महेंद्र सिंह धोनी। नेक्स्ट है who has been honoured the Earthshot Prize और जिसे कह सकते हैं हम इको ऑस्कर अवार्ड। ये अवार्ड जो है वो जीता है विद्युत मोहन ने। तो ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स किसे सम्मानित किया गया है। इको ऑस्कर जो अवार्ड है वो दिया जाता है देखिए उन लोगों को जो अर्थ को सेव करने की कोशिश करते हैं और इस बार दिया है विद्युत मोहन को। नेक्स्ट है who won the title of Miss Earth India 2021? The answer is Rashmi Madhuri को ये जो टाइटल है वो दिया गया है और ये बिलोंग करती हैं बेंगलुरु शहर से। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है who has been honoured with the twelfth Manipur state award for literature 2020? तो ये अवार्ड दिया गया है बैरल थांगा को। तो ध्यान रखेंगे बैरल थांगा को बारुआ मणिपुर स्टेट अवार्ड दिया है। अब ये लिटरेचर से संबंधित है तो इनकी बुक है, ये थोड़ा सा आपको नाम ध्यान रखना है, ई अमागदी अदुनगेगी इतात, जिसका मतलब है I and the it's whiteland island, I and then island. तो इस बुक के लिए उनको मणिपुर स्टेट प्राइज़ दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए which organisation has been awarded the Indira Gandhi peace prize 2021? तो कौन से संस्था को मिला है? तो संस्था का जो नाम है वो है प्रथम। प्रथम संस्था को इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has been honoured with the Tenzing Norgay national adventure award 2020? The answer is both. Sarvesh Dhadwal और अमित बिष्ट, इन दोनों को friends Tenzing Norgay national adventure award से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has been honoured with the Black Swan award 2021? The answer is Renu Gupta. तो फ्रेंड्स रेनू गुप्ता को महिला सशक्तिकरण के लिए ब्लैक स्वान अवार्ड से सम्मानित किया गया है। रेनू गुप्ता को देखिए यहाँ पे the greatest brand and leader summit के दौरान इनको ये अवार्ड दिया गया।
इसके बाद है देखिए, which metro rail has been awarded with the best passenger service and satisfaction seat award. तो ये कौन सा मेट्रो रेल है? The answer is Delhi metro rail corporation को ये अवार्ड दिया गया। इसके बाद है फर्स्ट मिस इंडिया 2021 का टाइटल किसने जीता है? आंसर is Pearl Agarwal ने इस टाइटल को जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, who has got the best actor in the sixty seventh national film award. इसमें मिला है देखिए, यहाँ पर करेक्ट जो आंसर हो जाएगा वो option A and B, Manoj Bajpayee और धनुष, इन दोनों को मिला है sixty seventh national film award में बेस्ट एक्टर का टाइटल। और अभी हमने ऊपर दादा साहेब फाल्के अवार्ड की बात भी करी थी, तो वो भी इसी में दिए गए थे जो कि रजनीकांत को दिया गया था। और बेस्ट एक्ट्रेस में देखिए पंगा के लिए कंगना रनौत, पंगा और मणिकर्णिका के लिए दिया गया है कंगना रनौत को। इसके बाद है who will be honoured with the Satyajit Ray life time achievement award. तो ये अवार्ड किसे मिला है? The answer is both Martin Scorsese और इस्तेबान सजोबो, इन दोनों को इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल के दौरान ही Satyajit Ray life time achievement award से सम्मानित किया गया। अगला क्वेश्चन है देखिए, how many people जिनको पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है। तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए 2021 में सात लोगों को पद्म विभूषण अवार्ड दिया गया है और यहाँ आप सातों के नाम भी देख सकते हैं। शिंजो अबे जो कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं जापान के, एस पी बालासुब्रमण्यम, इनको पॉस्थ्यूमस यानी मरणोपरांत मिला है। सुदर्शन साहू, नरेंद्र सिंह कपानी, बेले मुनप्पा हेगड़े, मौलाना वाहिदुद्दीन खान और बीबी लाल, इन सात लोगों को मिले हैं पद्म विभूषण। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been honoured with the PETA India award for making pineapple leather. तो अनानास से चमड़ा बनाने के लिए पेटा इंडिया अवार्ड से सम्मानित किया गया है जेम्स पी के सांगमा को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच थ्री साइंटिस्ट जिनको नोबेल प्राइज़ मिला है इकोनॉमिक्स में। तो आप समझ ही गए हैं, इनका नाम है David Card, Joshua D Angrist, Guido Imbens. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा all of these is the right answer. David Card देखिए यूएसए से हैं, ये तीनों यूएसए से ही हैं। और जो नोबेल प्राइज़ इकोनॉमिक्स में दिया जाता है वो मिलता है रॉयल स्वीडिश एकेडमी के द्वारा, जो कि स्वीडन की गवर्नमेंट देती है। अगला क्वेश्चन है, Nelson Mandela Nobel peace prize 2021 ये किसे दिया गया है? The answer is Ajay Sharma. तो फ्रेंड्स अजय शर्मा को नेल्सन मंडेला पुरस्कार मिला है सोसाइटी में, जो उन्होंने कल्याण किया है, जो उसके में कंट्रीब्यूशन दिया है, उसके लिए इनको सम्मानित किया गया।
इसके बाद है बुकर प्राइज़ 2021, ये किसे मिला है? तो आंसर हो जाएगा डेमन गैलगट को बुकर प्राइज़ दिया गया है उनके नोवेल द प्रॉमिस के लिए। तो देखिए आप लोगों को अगर कोई लिटरेचर का अवार्ड है ना तो आपको नोवेल भी ध्यान रखना है कि किस नोवेल के लिए उनको वो अवार्ड दिया गया। इसके बाद है जे सी बी अवार्ड जो कि लिटरेचर की फील्ड में दिया जाता है और ये सम्मानित किया गया है एम मुकुंदन। तो फ्रेंड्स एम मुकुंदन को ये अवार्ड दिया गया उनके नोवेल दिल्ली अ सोलिक्यू के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, who has been honoured who has been awarded the Behler Turtle Conservation Award 2021? The answer is doctor Shailendra Singh. तो कछुए के जो टर्टल है उसके संरक्षण के लिए इनको 2021 के बेहलर टर्टल कंजर्वेशन अवार्ड से सम्मानित किया गया। अगला क्वेश्चन है who has been honoured with the Ramon Magsaysay award. Ramon Magsaysay award किसे मिला है? तो देखिए यहाँ पे इन सभी को मिला है, doctor Firdausi Qadri, Mohammad Amjad Saqib, Steven Muncy, Watchdog और रॉबर्टो बेलन। तो ये ऑल ऑफ these यहाँ पर आंसर रहेगा। तो इन पांचों के नाम ध्यान रखिएगा, इनको रमन मैग्सेसे अवार्ड दिया गया है। और रमन मैग्सेसे अवार्ड देखिए इंडिविजुअल्स को भी मिल सकता है या ऑर्गेनाइजेशन को भी मिल सकता है। Government service, public service, community leadership, journalism, literature, creation, इन सभी में आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन के लिए रमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया जाता है। इसके बाद है who has become the first Indian जिन्होंने A A N S award receive किया है न्यूरो सर्जरी में। Answer is doctor Basant Kumar Mishra. Next is national Lokmanya Tilak पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर is Cyrus Poonawalla को ये अवार्ड दिया गया। इसके बाद है मरणोपरांत कर्नाटक रत्न से सम्मानित किसे किया है? The answer is Puneeth Rajkumar को सम्मानित किया गया है। ये कन्नड़ के, कन्नड़ सिनेमा के सुपरस्टार हैं, इनको मरणोपरांत स्टेट का हाईएस्ट ऑनर दिया गया। नेक्स्ट है who will be honoured with the Indian film personality of the year award. तो ये अवार्ड दिया गया है हेमा मालिनी एंड प्रसून जोशी को। The answer is both. इसका जो आयोजन हुआ था देखिए ये गोवा में इस फेस्टिवल का आयोजन हुआ था और इसका एडिशन अगर पूछ लें तो ये पाँच फिफ्टी सेकेंड नंबर का एडिशन था। इसके बाद है Mrs India world wide queen, ये टाइटल किसे मिला है? पूजा बदलानी को ये टाइटल दिया गया। Next is who has become the first Indian badminton player जिन्होंने B W F lifetime achievement award, अ, से इस, अ, जो है वो एक बने हैं। The answer is Prakash Padukone. Next question is Who has won the seventieth annual Kids Right International Children Peace Prize? तो ये दिया है देखिए दो को, विहान और नव अग्रवाल, इन दोनों को ये जो पीस प्राइज़ है इससे सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है देखिए, who won the peace prize of the German book trade 2021? Answer is Tsitsi Dangarembga को 2021 का जर्मन बुक ट्रेड का शांति पुरस्कार दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, which film जिसको सिलेक्ट किया है as India's official entry for the ninety fourth academy award, academy award जिनको ऑस्कर के नाम से भी जानते हैं, इसके लिए इंडिया की कौन सी फिल्म को एंट्री मिल गई है? The answer is Kuzhangal. Kuzhangal जो फिल्म है ना, ये आपकी तमिल लैंग्वेज में है, जिसको ऑस्कर के लिए एंट्री मिली है। तो यहाँ आप देख सकते हैं इसके बारे में। अगला question, Joseph A who has become first Indian to be honoured with Joseph A Cushman award 2022। तो ये जो अवार्ड है इससे सम्मानित होने वाले पहले भारतीय कौन हैं? Doctor Rajiv Nigam is the right answer. तो क्वेश्चन में सिंपली पूछा था फ्रेंड्स कि जोसेफ ए कुशमैन अवार्ड से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय हैं doctor Rajiv Nigam. Next is who has been honoured with the Earth Guardian award 2021? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा पराम्बिकुलम टाइगर कंजर्वेशन फाउंडेशन को ये अवार्ड दिया गया। Next is who has become the first Indian women जिसने मिस इंटरनेशनल वर्ल्ड का टाइटल जीता है? The answer is doctor Akshata Prabhu. तो doctor Akshata Prabhu Miss International World का खिताब जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी है। क्वेश्चन नंबर 75 है, देखिए, who has been honoured awarded the Sakharov prize 2021? The answer is Alexei Navalny. तो एलेक्सी नवेलनी को ये प्राइज़ दिया गया। रशिया की है ये leader of the opposition Alexei Navalny, जिनको सखरोव प्राइज़ मिला है फॉर फ्रीडम ऑफ थॉट के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सा मेडल है जो कि जीता है इंडियन आर्मी ने in the Cambrian patrol exercise 2021? तो इसमें भारत की सेना ने जो है वो इसमें गोल्ड मेडल जीता है और ये एक्सरसाइज कहाँ हुई थी? ब्रेकॉन यूके में इसको कंडक्ट किया गया था। इसके बाद है कौन सी टीम ने, कौन सी कंट्री की टीम ने South Asian football federation championship जीता है? ये चैम्पियनशिप जीती है इंडिया ने। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ध्यान रखिएगा, इंडिया ने जो है वो इस चैम्पियनशिप में किसको मात दी है, तो ये भी पूछ सकते हैं, मालदीव को हराकर ये चैम्पियनशिप इंडिया ने अपने नाम की। एस ए एफ एफ होता है South Asian football federation. Next is who has become the first Indian to win Children's Peace Image of the Year Global Peace Photo Award? तो ये अवार्ड पाने वाली पहली भारतीय बनी है आराध्या अरविंद शंकर।
अगला क्वेश्चन है, देखिए, who will be honoured with the prestigious C K Prahalad award 2021? तो ग्लोबल बिजनेस सस्टेनेबिलिटी लीडरशिप के लिए फ्रेंड्स सत्य नडेला को सी के प्रहलाद अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been honoured with the Lal Bahadur Shastri national award? Answer is doctor Randeep Guleria. Friends doctor Randeep Guleria को लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इसके बाद है, who has won forty fourth Vayalar Rama Varma memorial literary award? The answer is Benjamin. तो फ्रेंड्स बेंजामिन को ये अवार्ड दिया गया है। अगला क्वेश्चन है आर्यभट्ट अवार्ड 2021। तो आर्यभट्ट अवार्ड से सम्मानित किया गया है सतीश रेड्डी को, जी सतीश रेड्डी को, जो कि डीआरडीओ के चेयरमैन हैं। इनको मिला है आर्यभट्ट अवार्ड 2021। नेक्स्ट है सत्यजीत रे अवार्ड के लिए किसे सिलेक्ट किया गया है? The answer is B Gopal. देखिए इंडियन सिनेमा में कंट्रीब्यूशन के लिए सत्यजीत रे अवार्ड दिया गया और इस बार किसे मिला है? तो बी गोपाल को जो है वो ये अवार्ड दिया गया है। और ये तेलुगु फिल्म मेकर हैं, इनको ये अवार्ड दिया गया इनके इंडियन सिनेमा में कंट्रीब्यूशन के लिए। इसके बाद क्वेश्चन है, कौन से दो साइंटिस्ट हैं जिनको नोबेल पीस प्राइज़ मिला है 2021 के लिए? तो उन दोनों का नाम है मारिया रेसा और Dmitry Muratov. Answer is both suitable is the right answer. जो पीस प्राइज़ होता है देखिए ये नॉर्वे की गवर्नमेंट देती है, बाकी जितने भी आपके नोबेल प्राइज़ हैं वो सब स्वीडन की गवर्नमेंट के द्वारा दिए जाते हैं। मारिया रेसा ये फिलीपींस से हैं और दिमित्री मुरातोव ये हैं रशिया से। तो ये ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन ये पूछते हैं कि पीस प्राइज़ किसके द्वारा दिया जाता है? नॉर्वे की गवर्नमेंट के द्वारा। इसके बाद है who has been awarded Nobel prize in the literature. तो लिटरेचर की फील्ड में किसे मिला है? The answer is Abdulrazak Gurnah को ये अवार्ड दिया गया है। और इनकी बात करते हैं तो इनका जन्म तंजानिया में हुआ था और जो लिटरेचर के फील्ड में नोबेल प्राइज़ है वो स्वीडिश की गवर्नमेंट देती है। अगला फ्रेंड्स है नोबेल प्राइज़ बताना है केमिस्ट्री। तो फ्रेंड्स केमिस्ट्री के फील्ड में दो लोगों को मिला है, कौन कौन? बेंजामिन लिस्ट और David Macmillan. The answer is both A and B. बात करते हैं बेंजामिन लिस्ट की, तो ये जर्मनी से हैं और डेविड मैकमिलन जो है इनकी कंट्री है स्कॉटलैंड, और रॉयल जो स्वीडन के गवर्नमेंट है उसके द्वारा दिया जाता है Nobel prize in the field of chemistry.
अगला है फिजिक्स। नोबेल प्राइज़ फिजिक्स के फील्ड में दिया गया है इस बार तीन लोगों को। आंसर इस हो जाएगा सिक्यूरो मनाबे, क्लॉस हसलमैन और जॉर्जिया पैरेसी। तो इन तीनों को मिला है फिजिक्स के फील्ड में नोबेल प्राइज़। अब इनकी कंट्री की बात करें देखिए यहाँ पे, तो जो मनाबे हैं ये अमेरिका से हैं, क्लॉस हसलमैन ये जर्मनी से हैं और जॉर्जिया पैरेसी ये इटली से हैं। तो कंट्री से क्वेश्चन बनने के चांसेस थोड़े बहुत हो सकते हैं, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला है विच इंडियन ऑर्गेनाइजेशन जिसको सम्मानित किया गया है right livelihood award 2021। The answer is LIFE. LIFE का मतलब है देखिए legal initiative for forest and environment, तो इसे राइट लिवलीहुड अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अगला question, Nobel prize for medicine ये किसे मिला है? तो दो लोगों को मिला है, डेविड जूलियस और Ardem Patapoutian. The answer is both suitable. तो दो लोगों को मेडिसिन की फील्ड में नोबेल प्राइज़ मिला है, डेविड जूलियस और जो पेटापोटियन है ये दोनों ही यूएसए से बिलोंग करते हैं। क्वेश्चन है 90 देखिए, who has been honoured with the Yidan prize 2021? The answer is doctor Rukmini Banerjee. तो आंसर हो जाएगा रुक्मिणी बनर्जी को ये अवार्ड दिया गया। अगला क्वेश्चन से पहले देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट, Yidan award Yidan prize foundation के द्वारा 2016 से दिया जा रहा है। ये एजुकेशन अवार्ड है जो कि एजुकेशन रिसर्च और डेवलपमेंट की फील्ड में दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been honoured with business excellence award 2021? The answer is Kapil Patre. तो कपिल पात्रे को फ्रेंड्स बिजनेस एक्सीलेंस अवार्ड 2021 दिया गया। इसके बाद है 2020 का नेशनल फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार मिला है किसे? एस वी सरस्वती को। तो ये भी ध्यान रखिएगा कि इनको 2020 के लिए दिया गया है एस वी सरस्वती को। नेक्स्ट है ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड 2021 ये किसे मिला है? तो फोमजिले मिलाम्बो अंकुका को ग्लोबल गोलकीपर का अवार्ड दिया गया। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी इंडियन का पावर स्टेशन है जिसको ब्लू प्लैनेट प्राइज 2021 मिला है? तो ये जो पावर स्टेशन है इसका नाम है तीस्ता फाइव या तीस्ता वी पावर स्टेशन, जिसको ब्लू प्लैनेट प्राइज मिला है। अगला क्वेश्चन है S D G progress award 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? The answer is Sheikh Hasina ji को सम्मानित किया गया है। किससे? आपके S D G progress award से, और ये बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए, Who has been honoured with Ramkrishna Bajaj Memorial Global Award? The answer is Gautam Adani. तो फ्रेंड्स, गौतम अडानी को रामकृष्ण बजाज मेमोरियल ग्लोबल अवार्ड से सम्मानित किया गया। इसके बाद देखिए कौन से दो बीचेस हैं जिनको ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट दिया गया है। The answer is option number D, Kovalam जो कि तमिलनाडु में है और ईडन जो कि पुदुचेरी में है। इन दोनों को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट से सम्मानित किया गया। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनेस्को लिटरेसी अवार्ड ये मिला है किसे? एन आई ओ एस यानी National Institute of Open Schooling को ये अवार्ड दिया गया। Next is Swami Brahmanand award 2021 से सम्मानित किया गया है फ्रेंड्स आनंद कुमार को। तो आनंद कुमार को उनकी एक मूवी आई थी सुपर थर्टी, जिसके माध्यम से उन्होंने पूरा एजुकेशन का फील्ड दिखाया था, उसके लिए उनको स्वामी ब्रह्मानंद अवार्ड दिया गया। Next is Florence Nightingale award 2021। अभी हमने कुछ देर पहले पढ़ा था 2020 के लिए मिला था एस वी सरस्वती को और 2021 के लिए मिला है भानुमति घीवाला को। यहाँ पे आएगा आपका आंसर भानुमति घीवाला को 2021 के लिए फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार दिया गया। नेक्स्ट है कौन से तीन विलेजेस हैं इंडिया के जिनको U N W T O के लिए सिलेक्ट किया है for the best tourism village award के लिए? Answer is suitable all. Meghalaya का है कोंगथोंग, मध्य प्रदेश का है लातपुर खास और तेलंगाना का है पोचमपल्ली, जिनको ये अवार्ड दिया गया। अगला क्वेश्चन है कौन सी कंपनी है जिसने best association for talent award, talent development best award का टाइटल जीता है? The answer is option A Power Grid. Next is who has won Times Excellence Award 2021? The answer is Savarna Roy. तो फ्रेंड्स सवर्णा रॉय ने टाइम्स एक्सीलेंस अवार्ड 2021 का खिताब जीता है। इसके बाद है who will be honoured with Shri Vasavara Shri Basava international award? The answer is Shri Basavalinga Pattadevaru. तो इनके नाम से ही देखो आपको याद आ जाएगा वसा, और यहाँ पे भी वसा आता है तो इजीली आप इसको याद कर सकते हैं कि अवार्ड किसे मिला। इसके बाद है कौन सा एयरपोर्ट है जिसने वर्ल्ड का बेस्ट एयरपोर्ट का टाइटल जीता है स्काईट्रैक्स के हिसाब से? The answer is Hamad International Airport जो कि है कतर में। तो इस एयरपोर्ट ने बेस्ट एयरपोर्ट का टाइटल जीता। इसके बाद है कौन सी कंट्री का है मांगदेचू हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जिसको ब्रूनेल मेडल दिया गया है? तो ये जो प्रोजेक्ट है ना ये भूटान देश का है और ध्यान रखेंगे फ्रेंड्स कि भूटान देश के इस प्रोजेक्ट को ब्रूनेल मेडल पुरस्कार दिया गया।
अगला question, who won the title of Bharat Kesari wrestling Dangal 2021? The answer is, correct answer हो जाएगा देखिए लाभांशु शर्मा। तो यहाँ पे थोड़ी सी कहीं कहीं देखिए गड़बड़ हो जा रहा है स्पेलिंग में, तो मैं आपको करेक्ट स्पेलिंग भी बता रही हूँ। Labhanshu Sharma is the right answer, जिनको भारत केसरी रेसलिंग दंगल का अवार्ड दिया गया। इसके बाद है मिस इंडिया यूएसए 2021 का टाइटल किसने जीता है? The answer is Vaidehi Dongre ने ये टाइटल जीता। अगला क्वेश्चन है friends, who has won the best documentary at the Cannes film festival 2021? तो बेस्ट डेमो सॉरी डॉक्यूमेंट्री का जो खिताब जीता है वो पायल कपाड़िया ने जीता है। अगला क्वेश्चन है Commonwealth point of light award 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? The answer is Syed Usman Azhar Maqsoodi को ये अवार्ड दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इससे पहले देख लीजिए हैदराबाद बेस्ड हंगर एक्टिविस्ट हैं और ये हर एक दिन इन्होंने कैंपेन चला रखा है हंगर हैज़ नो रिलीजन, उसके दौरान हर एक दिन थाउजेंड लोगों को फीड करती हैं। अगला क्वेश्चन है friends, who has been honoured with the Humboldt research award 2021? The answer is Kaushik Basu. तो इकोनॉमिक्स के फील्ड में आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन के लिए हम्बोल्ट रिसर्च अवार्ड दिया जाता है, जो कि 2021 में मिला है कौशिक बासु को। अगला क्वेश्चन है, कौन सी इंडियन फिल्म है जिसने जीता है बेस्ट शॉर्ट फिल्म का award? The answer is Sheer Qorma is the correct answer. इसके बाद है कौन सी कंट्री को मलेरिया फ्री सर्टिफिकेशन मिला है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा? तो देखिए हाल ही में चाइना देश को डब्ल्यू एच ओ के द्वारा मलेरिया फ्री सर्टिफिकेशन दिया गया। इसके बाद है who has been honoured with the Kuvempu Rashtriya Puraskar? तो इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है फ्रेंड्स राजेंद्र किशोर पांडा जी को। इसके बाद है कौन सी इंडिया इंडियन है जिनको मंगोलिया के highest civilian award the order of the polar star से सम्मानित किया गया है? The correct answer is R K Sabharwal is the right answer. Next is which metro has been awarded the outstanding civil engineering achievement award? कौन सी मेट्रो है जिसने अवार्ड जीता है? तो फ्रेंड्स करेक्ट आंसर हो जाएगा Delhi metro. Next is which Indian जिन्होंने जापान का प्रेस्टीजियस ग्रैंड फुकुओका प्राइज जीता है? The answer is P Sainath ने इस पुरस्कार को जीता है। इसके बाद देखिए who has been honoured with the Spanish princess of Asturias literature award? ये अवार्ड किसे दिया गया है? आंसर is Emmanuel career को जो है वो friends Spanish princess of Asturias literature award से सम्मानित किया गया।
इसके बाद है डीआरडीओ के द्वारा साइंटिस्ट ऑफ द ईयर के लिए किसे सम्मानित किया गया है? Answer is Hemant Kumar. Next question है friends, who has been received 96th Madhya Pradesh Tansen award? Answer हो जाएगा फ्रेंड्स पंडित सतीश व्यास को जो है वो 2021 में 96th मध्य प्रदेश तानसेन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है।
तो फ्रेंड्स ये थे हमारे सारे के सारे Award and Honours जो कि आपके 2021 के इंपॉर्टेंट है। I hope so this video will helpful for all exams. Thank you so much for watching this video.